नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 16 सितंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के इस जिले में स्थापित हो रहा नया औद्योगिक क्षेत्र। Bihar Board Inter वार्षिक परीक्षा 2024 में रजिस्ट्रेशन कराने को मिला आखिरी मौका। Bihar कृषि कॉलेज करेगा अब इन किसानों की मदद। घर बैठे टेस्ट देकर बनवाए learning driving licence. Harmanpreet Kaur को टाइम्स और नेक्स्ट में मिली जगह। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। IDBI Bank में 600 पदों पर निकली भर्ती। IDBI Bank के द्वारा जूनियर असिस्टेंट मैनेजर के कुल 600 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह IDBI की ऑफिशियल वेबसाइट idbibank.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने के लिए अंतिम तारीख 30 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से किसी भी विषय से ग्रेजुएशन किया हो या इसके समकक्ष कोई डिग्री ली हो। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। Bihar के इस जिले में स्थापित हो रहा नया औद्योगिक क्षेत्र। बहुत जल्द ही Bihar का गया जिला एक नए औद्योगिक क्षेत्र में विकसित होने वाला है। बता दें कि इसको लेकर उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है। उन्होंने लिखा है कि एक नया औद्योगिक क्षेत्र जीवंत हो रहा है। गया जिले के औद्योगिक क्षेत्र गुरारू को दौरा किया। हमने एक साल से भी कम समय पहले भूमि का आवंटन शुरू किया था। लगभग सारी भूमि आवंटित हो चुकी है। यहाँ rice mill, textile mill, IB pack unit पर काम जारी है। कुछ महीनों में गया जिले के इस दूरस्थ इलाके में सैकड़ों लोगों को रोजगार मिलेगा। वहीं इससे पहले उन्होंने ट्वीट कर जानकारी दी थी कि निदेशक उद्योग एवं डीएम गया के साथ गया जिले के डोभी के पास इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर साइट का दौरा किया। 1670 एकड़ में फैला यह Bihar का सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्र होगा। भूमि अधिग्रहण अंतिम चरण में है। जीटी रोड और ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर से निकटता के साथ यह गेम चेंजर साबित होगा। Bihar Board Inter वार्षिक परीक्षा 2024 में रजिस्ट्रेशन कराने का मिला आखिरी मौका। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जिन्होंने Bihar Board Inter वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए अब तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि ऐसे छात्र 18 सितंबर 2023 तक विलंब शुल्क के साथ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। बता दें कि इसके लिए छात्रों को अपने स्कूल या कॉलेज से संपर्क करना होगा। मालूम हो कि इस परीक्षा में शामिल होने वाले विद्यार्थियों का पंजीकरण प्रमाण पत्र Bihar Board के official website senior secondary dot Bihar board online dot com पर अपलोड कर दिए जाएंगे। इसके साथ ही इंटर वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए रजिस्ट्रेशन कराए हुए विद्यार्थियों का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म उनके शिक्षण संस्थान के प्रधान द्वारा 22 सितंबर 2023 तक भरा जाएगा। बता दें कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और शुल्क जमा करने के दौरान अगर किसी प्रकार की कोई परेशानी होती है तो छात्र हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन शून्य शून्य तीन नौ पर संपर्क कर सकते हैं।
Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे अहम शर्मा के बारे में। अहम शर्मा सलीमपुर Bihar भारत के एक भारतीय अभिनेता हैं। भारतीय टेलीविजन में अपने काम के लिए जाने जाने वाले उन्होंने उन्नीस सौ बासठ माई कंट्री लैंड सहित कई बॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया है, जिसका प्रीमियर उनहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल के मार्चे do film में हुआ था। अहम शर्मा की सबसे ज्यादा पहचानी जाने वाली टीवी भूमिकाओं में महाभारत में कर्ण, ब्रह्म राक्षस में ऋषभ श्रीवास्तव और विक्रम बेताल की रहस्य गाथा में विक्रमादित्य शामिल है। 2008 में अहम शर्मा ने हिंदी टेलीविजन में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। 2009 में अहम शर्मा ने अपनी पहली film suspense crime thriller Blue Orange की रिलीज के साथ हिंदी सिनेमा में पदार्पण किया। महाभारत में उनके अभिनय के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का इंडियन टेली अवार्ड दिलाया। 2014 में ब्रिटिश साप्ताहिक समाचार पत्र ईस्टर्न आई द्वारा विश्व के 50 सबसे सेक्सी एशियाई पुरुषों के ग्यारहवें संस्करण में शर्मा को 26वां दर्जा दिया गया था। घर बैठे टेस्ट देकर बनवाए लर्निंग driving लाइसेंस। अगर आप भी लर्निंग driving लाइसेंस बनवाने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए काफी मददगार साबित हो सकता है। बता दें कि दिसंबर महीने से आपको लर्निंग driving लाइसेंस बनवाने के लिए टेस्ट देने के लिए कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये टेस्ट आप घर बैठे भी दे सकते हैं। बता दें कि लर्निंग driving लाइसेंस बनवाने के लिए टेस्ट में पंद्रह प्रश्नों का सही सही उत्तर देना होगा। मालूम हो कि वर्तमान में मैनुअल तरीके से हर माह करीब दो लाख अट्ठाईस हजार लोग शामिल होते हैं, लेकिन ऑनलाइन होने पर हर माह करीब पांच लाख लोग टेस्ट दे सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह टेस्ट सारथी पोर्टल पर ली जाएगी। हालांकि लर्निंग लाइसेंस बनवाने के लिए आवेदक का आधार कार्ड मोबाइल से लिंक होना चाहिए। सारथी पोर्टल पर आधार नंबर डालते ही आवेदक का नाम, पता और मोबाइल नंबर अंकित हो जाएगा। ऑनलाइन ही शुल्क जमा करने के बाद वन टाइम पासवर्ड आएगा, उसे भरते ही ऑनलाइन परीक्षा की तिथि आ जाएगी। आवेदक घर बैठे ही टेस्ट दे सकेगा और पास होने के बाद लर्निंग लाइसेंस का लिंक मिल जाएगा। टेस्ट देते समय कैमरे में अगर किसी अन्य व्यक्ति की हलचल दिखी या नकल का एहसास हुआ तो कंप्यूटर टेस्ट में फेल कर देगा। Bihar में अगले तीन साल में 18 लाख महिलाओं को मिलेगा मुफ्त में रसोई गैस कनेक्शन। वित्तीय वर्ष 2023-24 से 2025-26 तक तीन वर्षों में 18 लाख और महिलाओं को मुफ्त में रसोई गैस कनेक्शन होगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रसोई गैस कनेक्शन जारी करने के लिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के विस्तार को मंजूरी दे दी गई है। मालूम हो कि सार्वजनिक टेक कंपनियों के अधिकारियों की माने तो उज्ज्वला योजना के तहत अगले तीन सालों में Bihar के लगभग 15 से 18 लाख से अधिक महिलाओं को रसोई गैस कनेक्शन मिलेगा। मिली जानकारी के अनुसार अब तक राज्य में लगभग छियासी फीसदी लोगों के पास एलपीजी कनेक्शन पहुंच चुका है। ऐसे में नए कनेक्शन में ग्रामीण क्षेत्र के सुदूर इलाकों की महिलाओं को फोकस किया जाएगा। बता दें कि उज्ज्वला योजना के तहत वर्ष 2016 से लेकर वर्ष 2022-23 तक एक सौ सात दशमलव तीन पाँच लाख महिलाओं के बीच सूबे में तीनों सार्वजनिक कंपनियां Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum और एचपीसीएल के एलपीजी कनेक्शन दिए जा चुके हैं। वहीं वित्तीय वर्ष 2023-24 के बीच इस योजना के तहत एक भी एलपीजी कनेक्शन जारी नहीं किया गया है।
पशु चिकित्सालयों में फार्मासिस्टों की नियुक्ति मामले में पटना हाईकोर्ट की सुनवाई। बीते दिन पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा राज्य के पशु चिकित्सालयों में ड्रग व कॉस्मेटिक्स एक्ट के तहत फार्मासिस्टों के पद सृजित और नियुक्ति नहीं होने के मामलों पर विकास चंद्र उर्फ गुड्डू बाबा की जनहित याचिका पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को इस मामले पर जवाब देने के लिए एक सप्ताह का मोहलत दिया गया। कोर्ट ने कहा कि इस एक्ट के तहत फार्मासिस्टों पद सृजित व नियुक्ति की जानी चाहिए ताकि पशु अस्पतालों में दवाओं की देखभाल और वितरण इन फार्मासिस्टों के जरिए सुनिश्चित किया जा सके। बता दें कि याचिकाकर्ता का कहना है कि राज्य वेटनरी डायरेक्टर के लोक सूचना अधिकारी द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार फिलहाल राज्य के वर्ग एक के पशु चिकित्सालयों में फार्मासिस्ट के पदों की मंजूरी नहीं दी गई है। बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई कोर्ट के द्वारा बाईस सितंबर दो हज़ार तेईस को की जाएगी। पंचायती राज विभाग के संविदा पर नियोजन हेतु सूचना। Bihar सरकार के पंचायती राज विभाग के द्वारा संविदा पर नियोजन हेतु सूचना दी गई है, जिसके तहत पंचायती राज विभाग के नियंत्रणाधीन क्षेत्रीय कार्यालय में लिपिक संवर्ग हेतु सेवानिवृत्त 504 पदों पर निम्न वर्गीय लिपिकों की सेवा संविदा पर बहाली को लेकर बताया गया है। बता दें कि इसके लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक को भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। इसके अलावा आवेदक की अधिकतम उम्र सीमा पैंसठ वर्ष होनी चाहिए। बता दें कि इस बहाली के तहत चयन केवल एक वर्ष के लिए अथवा नियमित नियुक्ति प्रोन्नति होने तक के लिए होगा। ऐसे में नियोजन हेतु पात्रता एवं सामान्य निर्देश विभाग के website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash Bihar P R D पर जानकारी ले सकते हैं। मालूम हो कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक अपराह्न पाँच बजे तक निर्धारित की गई है। Bihar के पर्यटन में आज हम बात करेंगे श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र के बारे में। श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र पटना Bihar भारत में एक विज्ञान संग्रहालय है, जिसका नाम Bihar के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिन्हा के नाम पर रखा गया था। इसका उद्घाटन 14 अप्रैल उन्नीस सौ अठहत्तर को शिक्षा मंत्री श्री ठाकुर प्रसाद सिंह ने किया था। श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद की एक इकाई बनाता है। यह गांधी मैदान के दक्षिण पश्चिमी कोने में स्थित है। विज्ञान केंद्र जनता विशेषकर छात्रों के लाभ के लिए स्थापित किया गया है। विज्ञान में गतिविधियों के माध्यम से आलोचनात्मक सोच को बढ़ावा देने के लिए एक नया इनोवेशन हब भी स्थापित किया गया है। Three D printing, broadband internet सुविधाओं के साथ साथ उन्नत प्रयोगशालाएं जैसी विभिन्न सुविधाएं उपलब्ध हैं। राज्य में अब तक सात हजार एक सौ बत्तीस पुलिस कर्मियों को मिला प्रमोशन। बीते दिन एडीजी पुलिस मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा प्रेस वार्ता आयोजित कर जानकारी देते हुए बताया गया है कि वर्षों के इंतजार के बाद राज्य में एक हजार एक सौ अड़सठ योग्य पुलिस अवर निरीक्षकों को पुलिस निरीक्षक के रूप में उच्चतर पद का कार्यकारी प्रभार दिया गया और अब शीघ्र ही लगभग 200 पुलिस निरीक्षकों को पुलिस उपाधीक्षक की श्रेणी में कार्यकारी प्रभार देने की कार्रवाई संपन्न की जाएगी। उन्होंने बताया कि जिन पुलिस कर्मियों पर किसी तरह की विभागीय कार्रवाई चल रही है उन्हें प्रमोशन नहीं दिया गया है। वहीं जल्द से जल्द लंबित पड़े पुलिस पदाधिकारी का प्रमोशन पर भी विचार किया जा रहा। एडीजी ने बताया कि राज्य में एक हजार एक सौ अड़सठ योग्य पुलिस अवर निरीक्षकों को पुलिस निरीक्षक के रूप में उच्चतर पद का कार्यकारी प्रभार दिए जाने के बाद अब तक कुल राज्य में सात हजार एक सौ बत्तीस पुलिस कर्मियों पदाधिकारियों को उच्चतर पद का कार्यकारी प्रभार दे दिया गया है। बिहार कृषि कॉलेज करेगा अब इन किसानों की मदद। बिहार कृषि कॉलेज यानी कि बीएयू के द्वारा अब ऐसे किसानों की मदद की जाएगी जो नई विधि से खेती करते हो या जुगाड़ यंत्र का निर्माण करते हो। इस बारे में बीएयू के प्रोफेसर डॉक्टर आर के सुहाने के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि समय के साथ साथ धीरे धीरे पौराणिक चीजें खत्म होती जा रही हैं, लेकिन अगर ये सभी उपयोगी होते हैं तो कृषि में काम आएंगे। हमारे द्वारा उसके नाम से उसको ब्रांडिंग कर बेचा जाएगा। ऐसे में इसके लिए पूरे Bihar के किसान आवेदन कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हमारा लक्ष्य केवल नई विधि से खेती करने वाले किसान या जुगाड़ यंत्र का निर्माण करने वाले किसानों की मदद करना का नहीं है, बल्कि हम इसके साथ ही उन किसानों की भी मदद करेंगे जो खेतों में घरेलू उपचार करते हो और उसका परिणाम अच्छा आता हो। दो दशमलव छह पाँच लाख छात्रों के नाम उपस्थिति पंजी से गए हटाए। इन दिनों Bihar में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए कई कदम उठाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब राज्य के दो लाख पैंसठ हजार सात सौ अट्ठासी विद्यार्थियों के नाम को उपस्थिति पंजी से हटा दिया गया है। बता दें कि सभी वो बच्चे हैं जो काफी लंबे समय से विद्यालय नहीं जा रहे थे। ऐसे में जब इन बच्चों के अभिभावकों से बात करने के लिए विद्यालय प्रशासन के द्वारा संपर्क किया जाता तो वे कोई जवाब नहीं देते। बता दें कि इन बच्चों में सबसे अधिक बच्चे कक्षा नौवीं और बारहवीं के हैं। मालूम हो कि अब अगर ऐसे छात्र जो पिछले काफी समय से विद्यालय नहीं आ रहे हैं, लेकिन अगर अब दोबारा आते हैं तो उनके अभिभावकों से एक शपथ पत्र भरवाया जाएगा। दरअसल जब जिला शिक्षा कार्यालय के द्वारा स्कूल वार्ड समीक्षा की गई तो यह पाया गया कि बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनका नामांकन तो है लेकिन वे विद्यालय नहीं आते, जिसके बाद यह निर्णय लिया गया कि ऐसे बच्चों के नाम को उपस्थिति पंजी से हटा दिया जाएगा। चुनाव आयोग ने 2024 चुनाव में जीविका दीदी से मांगी मदद। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले उन सभी योग्य मतदाताओं का नाम मतदाता सूची में शामिल किया जा सके, इसको लेकर चुनाव आयोग के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी एच आर श्रीनिवास के द्वारा जीविका दीदी की मदद मांगी गई है। दरअसल अब इनकी मदद से ही मतदाता सूची में सभी योग्य मतदाताओं के नाम को जोड़ा जाएगा। मालूम हो कि जीविका दीदियां लोगों को प्रेरित करने का काम करेंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में करीब दस दशमलव छह शून्य लाख जीविका समूह कार्यरत हैं और इनमें कुल एक दशमलव चार शून्य करोड़ जीविका दीदी जुड़ी हुई है। बता दें कि हर योग्य महिला मतदाता का नाम सूची में शामिल होने के बाद मतदाता सूची के लिंगानुपात में भी सुधार होगा। साथ ही महिला मतदाताओं से वोटर टर्न आउट में भी सहयोग लिया जाएगा। दरअसल आयोग का मानना है कि इस काम में जीविका दीदियां काफी हद तक मदद कर सकती हैं।
राष्ट्रीय कराटे चैंपियनशिप में Bihar के इन दो युवक ने जीता स्वर्ण पदक। आज के दौर में Bihar के युवा हर क्षेत्र में अपना परचम लहरा रहे हैं। इसी कड़ी में अब कर्नाटक के नेहरू इंडोर स्टेडियम में आयोजित 18वीं नेशनल ओपन कराटे चैंपियनशिप 2023 में Bihar के 14 खिलाड़ियों के द्वारा भाग लिया गया था। लेकिन इन 14 खिलाड़ियों में से दो खिलाड़ी ऐसे रहे जिन्होंने अपने नाम चार स्वर्ण पदक किए। बता दें कि हम बात कर रहे हैं Bihar के jamui के सत्यम त्रिवेदी और ऋषु राज के बारे में, जिनमें से एक तरफ जहां सत्यम त्रिवेदी के द्वारा चौरासी किलोग्राम से ज्यादा वजन वर्ग में कराटे के कुमिते फाइट में और 17-18 आयु वर्ग में काटा फाइट में अपने नाम दो स्वर्ण पदक किया गया, तो वहीं दूसरी ओर ऋषुराज ने अड़सठ किलोग्राम से कम वजन वर्ग में कराटे के कुमिते फाइट में और 16-17 आयु वर्ग में काटा फाइट में दो स्वर्ण पदक पर कब्जा किया गया। बता दें कि इन दोनों की उपलब्धि से पूरे परिवार में खुशी का माहौल है। ट्यूलिप लिली समेत इन फूलों की खेती पर Bihar सरकार देगी सब्सिडी। राज्य में किसानों की आय बढ़ सके और साथ ही फसल की पैदावार भी बढ़ सके, इसके लिए राज्य सरकार की ओर से किसानों के लिए कई योजनाएं चलाई जा रही हैं। इसी कड़ी में Bihar सरकार के द्वारा एकीकृत बागवानी विकास मिशन योजना के तहत कंदीय फूलों की खेती को करने के लिए किसानों को पचास प्रतिशत तक का अनुदान उपलब्ध करवाया जा रहा है। हालांकि इसकी इकाई लागत एक लाख पचास हजार रुपए होनी चाहिए, जिस पर सरकार की ओर से किसान को पचहत्तर हजार रुपए अनुदान के रूप में दिए जाएंगे। बता दें कि इस योजना का मुख्य उद्देश्य कंदीय फूलों की खेती को बढ़ावा देना है। ऐसे में अगर आप भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं या इससे जुड़ी किसी प्रकार की जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कंदीय फूलों में hyacinth, tulip, lily, daffodil, anemone, ranunculus, ornithogalum, Nargis Safri, जिया समेत कई फूल आते हैं, जिन्हें अक्टूबर के महीने में बोए जाते हैं। राज्य के कुछ भागों में बारिश की संभावना। Bihar में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में मौसम विभाग के द्वारा राज्य के कई भागों में बारिश की संभावना जताई गई है। बता दें कि अगर हम आज के यानी कि 16 सितंबर के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य भागों के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। मालूम हो कि इन इलाकों में विभाग की ओर से बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं अगर हम कल यानी कि 17 सितंबर के मौसम की बात करें तो विभाग की ओर से कल को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है और इस तरह की स्थिति राज्य में 19 सितंबर 2023 तक बनी हुई है। खेसारी लाल यादव ने लाइव आकर अपनी टीम को लेकर कहा ये भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की टीम पर उन्हें फंसाने के आरोप का खंडन खुद खेसारी लाल यादव के द्वारा लाइव आकर किया गया। उन्होंने लाइव आकर कहा कि मेरी टीम में कोई धोखेबाज नहीं है, सभी मेरे लिए काम करते हैं। उन्होंने कहा कि मैं गायक ही पैदा हुआ हूं, सभी को परेशानी होती है, कोर्ट के द्वारा जो भी फैसला दिया गया है मैं उसका सम्मान करता हूं, आगे और लड़ाई है, मैं आगे लड़ूंगा। उन्होंने कहा कि मैं देख रहा हूं कि मेरी टीम के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने खेसारी को फंसा दिया, ये मेरी टीम को तोड़ने की साजिश है, मेरी टीम के लोग ऐसा क्यों करेंगे? अगर मैं कोई काम करूंगा तो वो लोग भी पैसा कमाएंगे, उनके भी अपना घर चलाना है। ना मेरी टीम ने किसी से कोई पैसा लिया है और ना ही मैंने। उन्होंने कहा कि जिस तरह मैं उस इंसान पर विश्वास करता था, उसी तरह मेरी टीम उस पर विश्वास करती थी। मेरी टीम के लोग मेरे लिए दिन रात जागते हैं, वह मुझे क्या फंसाएंगे। Bihar के स्कूल स्टूडेंट्स अन्य राज्यों के बच्चों से ज्यादा इंटेलिजेंट। शिक्षा मंत्रालय के परफॉर्मेंस ग्रेडिंग रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि Bihar के सरकारी स्कूलों के बच्चे अन्य राज्यों के बच्चों की तुलना में ज्यादा बुद्धिमान हैं। Bihar के बच्चे सीखने में आगे हैं। बता दें कि इस रिपोर्ट के अनुसार अन्य राज्यों के बच्चों के सीखने की क्षमता जहां 40 से 60 प्रतिशत तक है, तो वहीं Bihar में यह क्षमता 70 से 75 फीसदी है। मालूम हो कि इस रिपोर्ट को जारी करने से पहले मंत्रालय के द्वारा सभी राज्यों के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले तीन से आठवीं तक के बच्चों में सर्वे किया गया था, जिसमें यह पाया गया कि छोटी कक्षाओं में पढ़ने वाले बच्चे Bihar में अधिक मेहनत करते हैं, जिस वजह से बार बार एक ही पाठ पढ़ने से उनके अंदर सीखने की क्षमता बढ़ती है। ऐसे में सर्वे रिपोर्ट के अनुसार अगर Bihar के सरकारी स्कूलों की आधारभूत संरचना की बेहतर किया जाता है तो यहाँ के बच्चे और भी बेहतर करेंगे। बता दें कि सर्वे से Bihar के बच्चों को लेकर यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि Bihar के बच्चे कोई भी पाठ जल्दी समझते हैं, जो सीखते हैं वो उन्हें काफी दिनों तक याद रहता है और कक्षा में जो पढ़ाया जाता है उसे वो बार बार अभ्यास करते हैं। आज Bihar के झंझारपुर में अमित शाह की रैली। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर आज अमित शाह झंझारपुर में एक बड़ी जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। भाजपा की ओर से इसको लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। वहीं रैली में भीड़ को जुटाया जा सके इसके लिए पार्टी की ओर से जी तोड़ तैयारी की गई है। इस रैली को लेकर भाजपा सांसद डॉक्टर अशोक कुमार यादव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि आज अमित शाह की होने वाली यह रैली ऐतिहासिक रैली होगी। इसमें नए मतदाताओं और युवाओं की संख्या काफी अधिक होगी। उन्होंने बताया कि इस रैली को लेकर लोगों में काफी उत्साह है। वे गृह मंत्री के रैली में शामिल होने के लिए काफी उत्सुक हैं। बता दें कि आज होने वाले इस रैली में प्रदेश व देश स्तर के पार्टी के अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। आज वे करीब डेढ़ बजे कार्यक्रम स्थल पर पहुंचकर जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं इसके बाद अमित शाह के द्वारा जोगबनी में नवनिर्मित केंद्रीय सरकारी भवनों का उद्घाटन किया जाएगा और साथ ही वर्चुअल माध्यम से बथनाहा एसएसबी के नवनिर्मित भवनों का भी उद्घाटन किया जाएगा और फिर वो दरभंगा एयरपोर्ट पहुंचेंगे और शाम पांच बजे दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे। अमित शाह के दौरे पर तेजस्वी यादव का बयान। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के झंझारपुर में जनसभा के संबोधन को लेकर Bihar आने के मामले पर Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि अमित शाह Bihar एक दिन के लिए आए या तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए आए, इससे बीजेपी को कोई फायदा नहीं होने वाला है। उनके आने से अगर किसी को फायदा होगा तो वह बस इंडिया गठबंधन है। वे Bihar आते रहते हैं। उन्होंने कहा कि अमित शाह अपनी पार्टी के काम से आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उनका Bihar आना इस बात का सबूत है कि वे कितने डरे हुए हैं। वे पार्टी के काम से Bihar तो आते ही रहते हैं, लेकिन Bihar के लिए कोई काम नहीं कर रहे, न Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने का काम और न ही विकास का काम।
हरमनप्रीत कौर को टाइम्स और नेक्स्ट में मिली जगह। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर सहित तीन भारतीयों को टाइम पत्रिका के द्वारा 2023 टाइम्स और next the emerging leaders shaping the world सूची में शामिल किया गया है, जिसमें हरमनप्रीत कौर के अलावा नंदिता वेंकटेशन और वीनू डेनियल के नाम शामिल है। बता दें किसी के साथ हरमनप्रीत कौर टाइम्स और नेक्स्ट में जगह बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। इस टाइम पत्रिका ने कहा है कि भारतीय कप्तान ने अपनी आक्रामकता और हुनर से महिला क्रिकेट को दुनिया की सबसे मूल्यवान खेल संपत्तियों में से एक में बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। वहीं अगर नंदिता वेंकटेशन की बात करें तो ये टीबी रोग से बची हैं, जिन्होंने बीमारी के मल्टी ड्रग प्रतिरोधी संस्करण के साथ लड़ाई के दौरान अपनी सुनने की क्षमता खो दी थी। वहीं वीनू डेनियल एक स्टूडियो वॉलमेकर्स के मालिक हैं। उनके सबसे अच्छे शिक्षक केरल में राजमिस्त्री, श्रमिक और स्थानीय लोग हैं। आज वह 100 से 150 लोगों को रोजगार देते हैं, जिनमें ज्यादातर कारीगर हैं। वीनू लोगों को स्थानीय ज्ञान के प्रति सम्मान सिखाते हैं, जो भौतिक संस्कृति, पर्यावरण और भविष्य के प्रति वास्तव में जिम्मेदार रवैये के लिए महत्वपूर्ण है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भूटान ने 2003 में अहम सामरिक कदम उठाते हुए भारतीय हितों के खिलाफ अपनी जमीन के इस्तेमाल नहीं होने देने का आश्वासन दिया। जनरल मोटर्स निगम की स्थापना 1908 में की गई। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के कर्मचारियों को 2008 में विश्वकर्मा पुरस्कार प्रदान किया गया। दुनिया भर के समक्ष भारत के एक उत्कृष्ट पर्यटन स्थल के रूप में पेश करने वाले अतुल्य भारत विज्ञान अभियान को 2009 में ब्रिटिश पुरस्कार मिला। स्वतंत्रता सेनानी बलवंत सिंह का जन्म अठारह में हुआ। झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा के रचयिता श्यामलाल गुप्त पार्षद का जन्म अठारह सौ तिरानवे में हुआ। भारतीय अभिनेत्री और गायिका एम एस सुब्बालक्ष्मी का जन्म 1916 में हुआ। भारतीय cricketer umpire R Ramchandra Rao का जन्म 1931 में हुआ। भारतीय सिनेमा के प्रसिद्ध गीतकार प्रसून जोशी का जन्म उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ। भारतीय अभिनेता सुशील आनंद का जन्म 1977 में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय इंजीनियर तथा वर्ष 1936 में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के प्रत्युकुलपति ज्वाला प्रसाद का निधन 1944 में हुआ। भारतीय वायुसेना के सबसे वरिष्ठ और पांच सितारा वाले रैंक तक पहुंचने वाले एकमात्र मार्शल अर्जन सिंह का निधन 2017 में हुआ। परमवीर चक्र से सम्मानित भारतीय सैनिक ए बी तारापोरे का निधन उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे नए संचार नियम के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी क्रम में आज हम बात करेंगे नए संचार नियम के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि व्हाट्सएप पर वायरल हो रहे एक मैसेज में दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार द्वारा नए संचार नियम के तहत सोशल मीडिया और फोन कॉल की निगरानी की जाएगी। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, भारत सरकार ने ऐसा कोई नियम लागू नहीं किया है। ऐसी किसी भी फर्जी अस्पष्ट सूचना को शेयर न करें।
इन्वर्टर में ये लाइट जलना है खतरे का निशान। इन्वर्टर में चार्जिंग, डिस्चार्ज और इमरजेंसी के लिए कई इंडिकेटर दिए जाते हैं। जब आपको इन्वर्टर चार्ज हो रहा होता है तो इन्वर्टर में एक लाइट बार बार जलती और बुझती है। वहीं जैसे ही इन्वर्टर की बैटरी फुल हो जाती है तो इन्वर्टर में दो लाइट जलती रहती है और लाइट जाने पर एक लाइट चली जाती है। लेकिन कई बार आपने देखा होगा कि अचानक इन्वर्टर में तीसरी लाइट जलनी शुरू हो जाती है और इन्वर्टर में से सीटी की आवाज़ आना शुरू हो जाता। बता दें कि जब इन्वर्टर में तीसरी लाइट जलती है तो इसका मतलब है कि आपके इन्वर्टर या उसकी बैटरी में कोई खराबी आ गई है। अगर ऐसा है तो आप इसे एक बार रीस्टार्ट करके दोबारा चालू कर सकते हैं। अगर फिर भी ये तीसरी लाइट जलती है तो आपको सावधान हो जाना चाहिए और इलेक्ट्रीशियन से संपर्क करना चाहिए। इन्वर्टर में तीसरी लाइट बैटरी में पानी खत्म होने, हाई वोल्टेज आने या किसी दूसरी समस्या के आने पर जलती है। सेंसेक्स और निफ्टी ने हिट किया फ्रेश रिकॉर्ड हाई। बीते दिन यानी कि कारोबारी हफ्ते के आखिरी दिन भारतीय इक्विटी इंडेक्सेस ने उतार चढ़ाव के बीच अपना प्रदर्शन जारी रखा। बता दें कि बीते दिन बाजार बंद होने के समय सेंसेक्स तीन सौ उन्नीस दशमलव छह तीन अंक या शून्य दशमलव चार सात प्रतिशत बढ़कर सड़सठ हजार आठ सौ अड़तीस दशमलव छह तीन पर था, जबकि निफ्टी नवासी दशमलव दो शून्य अंक या शून्य दशमलव चार चार प्रतिशत बढ़कर बीस हजार एक सौ बानवे दशमलव तीन शून्य पर गया। मालूम हो कि बीते दिन सेंसेक्स ने सड़सठ हजार नौ सौ सत्ताईस दशमलव दो तीन और निफ्टी ने बीस हजार दो सौ बाईस दशमलव चार पाँच की नई रिकॉर्ड को छुआ है। ऐसे में अगर बीते दिन के टॉप गेनर्स की बात करें तो उसमें Bajaj Auto, Grasim Industries, M and M, Hero MotoCorp और भारती एयरटेल के नाम शामिल है। वहीं अगर टॉप लूजर की बात करें तो उसमें BPCL, Asian Paints, HUL, Jio Financial और टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के शेयर शामिल हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, जी बीस की अध्यक्षता हाल में ही भारत ने किस देश को सौंपी है? Option A Japan, option B Ukraine, option C Brazil, option D रूस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ब्राजील। अगला सवाल, एफआईबीए बास्केटबॉल विश्व कप 2023 का खिताब किस देश द्वारा जीता गया है? Option A Germany, option B Bharat, option C Britain, option D चीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जर्मनी। अगला सवाल, बिहार में मुख्यतः किस क्षेत्र में सामा चकेवा लोक पर्व मनाया जाता है? Option A Magadh, option B Mithila, option C Bhojpur, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मिथिला। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा नाम patna का कभी नहीं रहा है? Option A Azimabad, option B Kusumpur, option C Pushpapur, option D Kanishkapur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कनिष्कपुर। अगला सवाल, Bihar में साक्षरता अभियान कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए 1956, ऑप्शन बी 1960, ऑप्शन सी 1970, ऑप्शन डी 1976। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 1976। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है प्रियामल यादव, मोहम्मद फहीम, कमलेश शर्मा, मुन्ना कुमार, ललन कुमार चंद्रवंशी, धर्मवीर शेरगिल, रानी कुमारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, राजीव कुमार, मंजू देवी, गौतम कुमार, प्रहलाद कुमार, पवन सिंह, मंटू कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार अमित शाह के Bihar दौरे से आगामी लोकसभा चुनाव में बीजेपी को फायदा होगा या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।